अगर आप berojgar हैं, रोजगार की तलाश में हैं और पैसे के अभाव के कारण कोई रोजगार नहीं कर पा रहे हैं तो ये खबर आपके लिए है। दोस्तों, स्वागत करते हैं। दोस्तों, दरअसल वाहन प्रदूषण जाँच केंद्र को खोलने के लिए सरकार से प्रोत्साहन राशि अधिकतम 3 लाख रुपए तक दिया जाएगा। अगर आपके पास योग्यता है तो आप इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। 3 लाख रुपए सरकार द्वारा इसमें प्रोत्साहन की राशि, प्रोत्साहन राशि के रूप में दिया जाएगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि इसके लिए योग्यता क्या होगी, कब तक आवेदन होगा, आवेदन कहाँ करना होगा और इसका मेधा सूची कब तक आएगा, ये सारी जानकारी इस वीडियो में हम देने वाले हैं। इससे पहले कि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा इसे अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों, प्रखंड स्तर पर वाहन प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए आवेदन मांगे गए हैं। इसके लिए 35 जिलों का चुनाव हुआ है, जिसमें 134 प्रखंडों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इच्छुक व्यक्ति 15 जनवरी तक अपना आवेदन कर सकते हैं। इसको हम बताते हैं विस्तार से। प्रखंडों में वाहन जांच केंद्र खोलने के लिए आवेदकों को अब 3 लाख रुपए की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। इसके लिए परिवहन विभाग ने आम लोगों से आवेदन आमंत्रित किया है। इस योजना का लाभ वैसे प्रखंडों में मिलेगी जहां पेट्रोल पंप एवं वाहन सर्विस सेंटर के अतिरिक्त एक भी वाहन प्रदूषण जांच केंद्र नहीं है। परिवहन मंत्री शीला कुमारी ने कहा है कि नए प्रदूषण जांच केंद्र खोलने से लोगों में रोजगार को अवसर मिलेगा एवं लोगों को वाहन प्रदूषण जांच कराने में आसानी होगी, सहूलियत होगी। इसके लिए दोस्तों, कल जो कैबिनेट का बैठक था उसमें ये मंजूरी दी गई है। परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल ने बताया कि प्रखंडों में वाहन प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए वाहन प्रदूषण जांच केंद्र प्रोत्साहन योजना लागू की गई है। इसके तहत प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए उपयोग में लाए जाने वाले उपकरण, smoke meter, gas analyser, desktop internet के साथ प्रिंटर यूपीएस से क्रय मूल्य का 50% राशि या अधिकतम 3 लाख रुपए प्रोत्साहन राशि अनुदान स्वरूप दिया जाएगा। यह जो अधिकतम 3 लाख रुपए प्रोत्साहन राशि यानी अनुदान राशि जो दिया जाएगा, यह सरकार को रिटर्न नहीं करना है, यानी कि यह फ्री में दिया जाएगा। दोस्तों, इसके लिए जो है शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो इसमें आवेदक आवेदक की योग्यता होना चाहिए। एक से अधिक आवेदन आने पर उच्च शैक्षणिक योग्यता को प्राथमिकता किसी प्रखंड के लिए दिया जाएगा। एक से अधिक आवेदन प्राप्त होने की स्थिति में उच्च शैक्षणिक योग्यता को प्राथमिकता दी जाएगी। दो आवेदन की शैक्षणिक योग्यता समान होने पर उच्चतम योग्यता के अंकों के आधार पर चयन किया जाएगा। योग्य अभ्यर्थियों के चयन हेतु आवेदक की उच्च शैक्षणिक योग्यता मान होगी। दोस्तों, इसमें कहा जा रहा है कि एक आवेदन आएगा तो उनके लिए उन्हीं का होगा। अगर एक से अधिक आवेदन आते हैं तो वहाँ पर जो उच्च योग्यताधारी होंगे, जिनके पास अधिक डिग्री, अधिक डॉक्यूमेंट होगा, अधिक डिग्री होगा, उनको प्राथमिकता दिया जाएगा।
चलिए इसके लिए क्वाल, क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए वो हम जान लेते हैं। आवेदक को उसी प्रखंड के अस्थायी निवासी होना चाहिए जिस प्रखंड में वहाँ जांच केंद्र की स्थापना की जानी है। आवेदक स्वयं या उसका स्टाफ मैकेनिकल, इलेक्ट्रॉनिक या ऑटोमोबाइल अभियंत्रण में डिग्रीधारी अथवा डिप्लोमा हो अथवा इंटरमीडिएट हो, बारहवीं कक्षा विज्ञान के साथ उत्तीर्ण हो या मोटर वाहन से संबंधित किसी ट्रेड में आईटीआई उत्तीर्ण हो। दोस्तों, ये कहा जा रहा है यानी कि आपके पास इलेक्ट्रॉनिक, मैकेनिकल इलेक्ट्रॉनिक में डिग्री होना चाहिए या ऑटोमोबाइल अभियंत्रण में डिग्री होना चाहिए अथवा डिप्लोमा होना चाहिए, या ये दोनों नहीं है तो आपका इंटरमीडिएट में यानी बारहवीं में साइंस विषय से आप किए हैं, उत्तीर्ण हैं तो भी आप आवेदन कर सकते हैं, या आईटीआई संबंधित ट्रेड में मोटर वाहन से आप किए हैं फिर भी आप आवेदन कर सकते हैं। कहाँ करना होगा आवेदन? आवेदन आपको जिला परिवहन कार्यालय यानी डीटीओ ऑफिस में जाकर करना होगा और आवेदन की जो डेट है निर्धारित की गई है पंद्रह जनवरी तक अंतिम डेट निर्धारित की गई है, यानी कि पंद्रह जनवरी 2022 तक आप आवेदन कर सकते हैं। सत्रह जनवरी को सत्रह जनवरी का योग्य लाभुकों का चयन किया जाएगा जो जिला परिवहन पदाधिकारी द्वारा चयन किया जाएगा, जिसकी प्रखंडवार सूची का प्रकाशन चौबीस जनवरी को किया जाएगा। उसके बाद पच्चीस जनवरी का अंतिम मेधा सूची का इसका प्रकाशन कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, आप इच्छुक है, बहुत ही अच्छा मौका है, आवेदन कीजिए और इसका लाभ उठाइए। अब हम चलते हैं कंक्लूजन की ओर। कंक्लूजन इसका बता देते हैं। दरअसल सरकार प्रखंड स्तर पर वाहन प्रदूषण जांच केंद्र खोल रही है, जिसके तहत जो युवा जिनके पास इंटरमीडिएट साइंस है या मैकेनिकल में, मैकेनिकल इलेक्ट्रॉनिक में जो डिग्री रखते हैं या डिप्लोमा रखते हैं, उनका चयन किया जाएगा, या जो मोटर वाहन से आईटीआई किए हुए हैं संबंधित ट्रेड में उनको रखा जाएगा, या बारहवीं साइंस विषय से उत्तीर्ण हो उनको रखा जाएगा। तो इस पर सरकार ये चाह रही है कि इससे रोजगार का अवसर मिलेगा और वाहन प्रदूषण जांच केंद्र से वाहन जो प्रदूषण की जांच कराने में भी लोगों को सहूलियत होगी। तो इस पर जो लागत आएगा उसमें सरकार तीन लाख रुपए तक अनुदान दे रही है। तो इसका जो आवेदन का डेट है वह पंद्रह जनवरी तक निर्धारित किया गया है। आवेदन आप जिला जिला परिवहन कार्यालय में कर सकते हैं। जिला परिवहन कार्यालय यानी डीटीओ ऑफिस में जाके उनके पास आवेदन कर सकते हैं। और आवेदन का जो है इसका जो मेधा सूची प्रकाशित किया जाएगा, योग्य लाभुकों का चयन सत्रह जनवरी तक किया जाएगा, जो जिला परिवहन द्वारा किया जाएगा, और चौबीस जनवरी को इसका संबंधित प्रखंडों में प्रकाशन किया जाएगा। उसके बाद पच्चीस जनवरी को अंतिम मेधा सूची का प्रकाशन कर दिया जाएगा। इस प्रकार आप आशा और उम्मीद करते हैं कि सभी जानकारी आपको मिल गई होगी। वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए तथा इससे अधिक से अधिक शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास। ऐसे ही हमेशा नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए।